फस्ट बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत नमस्कार आप देख रहे हैं फस्ट बाइट आटी में हात्रस में रालोद कारेकरता हुआ जैन्त चौधरी पर लाठी चार्ज का पस्चमे उत्तर प्रदेश में व्यापक विरोध शुरू हो गया है मुझफर नगर में जगे-जगे विरोध प्रदेशन के लावा सड़कों पर जाम किया गया मेरत कमिशनरी परिवी रालोध कारेकरतों ने जवर्दस विरोध प्रदेशन किया प्रतरशन के दौरान रालोज निताव ने कहा कि मुख्य मंत्री योगी के इर्द गिर्द कुछ ऐसे अफसर हैं जो इस तरह की घटनाव को अंजाम दे कर उन्हें खुश करने में लगे हैं लेकिन इसका व्यापक विरोध होगा और लोग सरको पर उतर कर सरकार को उखार फेकेंगे प्रतरशन के दौरान पुलिस के साथ धक्का मुक्की भी हुई पुतला भी फूकनी की कोशिश की गई पुलिस का कहना है कि इसमें कुछ ऐसमाजिक तत्तू भी शामिल थे वीडियो फोटेज देखकर उनके खिलाब विधी सम्मत कारवाई की जाएगी आठ अक्टूबर को मुझफर नगर में इस गटना की विरोध में बड़ी सभा भी बुलाई गई है जिसमें जैन चौधरी भी भाग लेगे आएए पहले देखते हैं बीते दीवस का वे वीडियो जिसमें पुलिस ने अपनी लाठियों का शिकार रालोज नेता जैन चौधरी वे कारेकरता को बनाया इस घटना का व्यापक विरोध हुआ है मेरट कमिशनेरी पर धटना प्रशन करते हुए रालोट के वरिश नेता डॉक्टर राजकुमार सांग्वा ने मीडिया से बात करते हुए यह का प्रशन के विपक्ष के लोग जो कारेकरता अगर उसकी मदद करने के लिए उसका हिम्मत बढ़ाने के लिए उसको इंसाब दिनारे के वहां जाने का काम करते हैं तो परदेश की सरकार इतनी गुंड़ाई पर उतर आई है कि वो लाठी और गोली चला कर विपक्ष की आवाज को दबा देना चाहती है यह मुखमंत्री बोखला गए हैं यह बोखला ही सरकार का नेतिजा है जिस तरह पुलिस से वो कारवाई करा रहे हैं कल जैन चोदरी जी पर पुलिस से कातिला हमला कराने का काम किया यह सरकार के सारे पर हुआ है इसके पिछा दूसरी मन्चा नहीं है कि विपक्ष की पर दूबेंगे उनकी कारे पढ़ना ली अभी मुखमंत्री को खुच करने की नियस से वो इस घटना को दूसरी दाइवर्ट करने का काम करने और यह बोखलाट का नतीजा है जब सरकार बोखला जाती है और गलत काम में धंदों में फव जाती है तब वह इस तरह की हरकत कर जो उनका कल का आचरण है भर्जी मुकद में लिखवा गए नेताओं खिला मुकद में लिखवा गए जब यह विपक्ष में तब इनका आचरण क्या था आज जो सची घटना है उनके मैं अपराद्यों के खिलाब कारवाई हो जो पीडिते हैं उसको इंसाब मिला इस पर काम ह यहां मुक्खे मंत्रे के पुतले को छेनने के लिए भी पुलिस व्यकार करताओं के बीच खूब जो राजमाश होई है इस खबर में आज इतना ही देखतेरी यह फस्ट बाइटो टीवे नमस्कार